जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं तिल गुड़ का गजक। इस मिठाई में हम ना ही मावा यूज़ करेंगे, ना ही दूध, ना ही मिल्क पाउडर और ना ही चीनी, ऐसा कुछ भी नहीं ऐड करेंगे। हम सिर्फ और सिर्फ तिल और गुड़ से यह मिठाई बनाएँगे और बनाने में भी बहुत ही आसान है। मिल्क केक से भी ज़्यादा टेस्टी खाने में भी लगता है और एक बार इसे बना लेंगे तो महीनों तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कटोरी तिल लिए हैं, सफ़ेद तिल लिए हैं, काले तिल से नहीं बनाएँगे, सफ़ेद तिल से ही हम ये मिठाई बनाते हैं। और एक कटोरी हम गुड़ लिए हैं, रेड वाला देसी गुड़ लिए हैं और हम जितना तिल लिए हैं उतना ही गुड़ लिए हैं। अब हम इसे बना लेंगे। तो हम कढ़ाई गरम कर लिए हैं और आंच का फ्लेम स्लो कर लिए हैं और फिर हम इसमें डाल लेंगे तिल। तिल डालकर हम इसे रोस्ट करेंगे स्लो फ्लेम पे। एक से दो मिनट लगता है रोस्ट करने में। जब ये हमारा तिल हल्का हल्का फूलने लगे और हल्का सा चटकने लगे तो हमारा तिल भून जाएगा। वैसे टाइमिंग एक से डेढ़ मिनट में तिल भून कर रेडी हो जाता है, फटाफट से ही तिल भून कर रेडी हो जाता है। और हम लगातार चलाते हुए तिल को भूनेंगे और जब हमारा तिल फूला फूला दिखने लगे तो हमारा तिल भून कर रेडी हो गया है। और अब हम इसे एक ट्रे में निकाल लिए हैं ठंडा करने के लिए। देखिए कितना सुंदर से हमारा तिल भूनकर रेडी हो गया है, कलर भी नहीं चेंज हुआ है और अच्छे से रोस्ट भी हो गया है। फिर हम कढ़ाई में एक चम्मच छोटे चम्मच से घी डाल देंगे और घी डालकर हम उसमें डाल लेंगे चार से पाँच छोटे चम्मच से पानी। और पानी डालने के बाद हम इसमें डाल लेंगे गुड़। पानी डालने से हमारा गुड़ जलता नहीं है और हमारा जो मिठाई है बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है, इसलिए थोड़ा सा पानी डाल लें और फिर हम गुड़ को इसमें पिघला लेंगे। हम तोड़ तोड़ कर छोटे छोटे टुकड़ों में गुड़ को डाले हैं, आप चाहे तो क्रश करके भी गुड़ को डाल सकते हैं। और इस तरह से हम गुड़ को पिघला लेंगे और एक इसका चाशनी तैयार करेंगे, एकदम कड़ा चाशनी, मतलब कि जब ये हम पानी में डालें तो ये पानी में नीचे बैठ जाए और एकदम पत्थर की तरह हार्ड हो जाए, तोड़े तो टूट जाए। तो इस तरह से हम चाशनी को तैयार करेंगे। तो हम पानी में डाल के चेक कर ले रहे हैं कि हमारा चाशनी तैयार हुआ है कि नहीं। एक बार डाले थे तो वो तैयार नहीं हुआ था, लिपलिपा सा था। तो फिर हम दूसरे बारी से डालकर चेक कर ले रहे हैं। आज का फ्लेम स्लो कर लेंगे एकदम से, तब हम इसे चेक करेंगे, नहीं तो हमारा गुड़ जल जाएगा। और ये देखिए हमारा एकदम से चाशनी तैयार हो गया है, एकदम पत्थर की तरह हो गया है। इसे तोड़ रहे हैं तो टूट जा रहा है ईजिली। तो हमारा चाशनी इस तरह से बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें डाल लेंगे तिल और चाशनी को हम चलाते हुए तिल को डाल लेंगे, नहीं तो गुड़ जो है हमारा नीचे से जल जाएगा और हमारा टेस्ट जो है एकदम करवा लगने लगेगा गुड़ का। तो इसलिए हम लगातार स्लो फ्लेम पे चलाते ही रहेंगे, नहीं तो ये पकड़ लेगा नीचे से कढ़ाई। और इस तरह से हम तिल डालकर गैस को ऑफ कर दिए हैं और हम लगातार इसे आठ से दस सेकेंड के लिए चलाएंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे तिल और गुड़ को। और हमारा तिल और गुड़ अच्छे से मिक्स हो गया है, एकदम अच्छे से तिल का गुड़ के साथ कोटिंग हो गया है। तो हम अब फटाफट से अपने प्लेटफॉर्म पे ही ऑयल लगा दे रही हूँ। मैं चकले नहीं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हमारा चकला छोटा है और बेलन में भी ऑयल लगा ले रही हूँ। आप चाहे तो अपने चकले पे कर सकते हैं। हम यहाँ पे अपने प्लेटफॉर्म पे ही तिल और गुड़ को डालकर फैलाएँगे। हम इसलिए ऑयल लगा लेते हैं ताकि ये जो गुड़ और तिल जो है वो चिपके नहीं और आसानी से निकल जाए। कढ़ाई से सारे तिल और गुड़ को हम निकाल के इस सेल्फ पे डालेंगे और ये काम हम फटाफट से ही करेंगे, नहीं तो ये जो हमारा तिल है और गुड़ ये बहुत ही जल्दी जम जाता है। और डालकर हम इसे बेलन से फटाफट से जितना हो सके उतना पतला हम इसे पापड़ी की तरह एकदम बेल देंगे। तो हम इसे ये नहीं देखेंगे कि गोल हो रहा है कि नहीं, जैसा भी हो इसे बेलना है, बस इसे पतला बेल कर तैयार करना है। चाहे हम इसे टेढ़ा मेरा कैसा भी बेले, बस इसे पतला पापड़ी की तरह बेल कर तैयार कर लेंगे। और इस तरह से हम फटाफट से बेल कर तैयार कर लिए हैं और ठंडा करने के लिए छोड़ दिए थे। और हमारा तिल पापड़ी एकदम अच्छे तरह से ठंडा हो गया है और एकदम क्रिस्पी तैयार हुआ है हमारा पापड़ी। तो हम अब क्या करेंगे, फटाफट से इसे निकालेंगे और छोटे-छोटे टुकड़े करते जाएँगे। इस तरह से हम इजीली हाथ से निकाल लेंगे और इसे हम तोड़ तोड़ के एकदम छोटा छोटा टुकड़ा कर लेंगे। ये देखिए हमारा पापड़ी एकदम से अच्छे तरीके से निकल गया है। इसे हम निकाल लिए पूरे के पूरे पापड़ी को और हम इसे टुकड़ों में कर देंगे। एकदम इजीली टूट जाता है। तो इस तरह से हम तोड़ लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में। आप चाहे तो इस तरह से भी खा सकते हैं, लेकिन हम जो है अलग तरह से मिठाई बना रहे हैं गजक। तो इस तरह से हम इसे छोटे छोटे टुकड़ों में सारे गजक को तोड़कर एक साथ कर लेंगे और बहुत ही आसानी से टूट भी जाता है। और ये देखिए कितना सुंदर से हमारा टुकड़ों में पापड़ी टूट कर तैयार हो गया है। सारे हम पापड़ी को तोड़ के छोटे छोटे कर लिए हैं। हम इसे और छोटा करके मिक्सी ग्राइंडर में डालेंगे ताकि हमारा ब्लेड जो है वो टूटे नहीं। तो इसलिए जितना छोटा टुकड़ा हो उतना छोटा टुकड़ा करके इसमें मिक्सी जार में डालिए और फिर इसे पीस लीजिए। दरदरा पीसना है, इसे एकदम महीन बारीक नहीं पीसना है, एकदम देखिए दरदरा हम इसे पीस लिए हैं। बहुत आसानी से पीस जाता है। तो फिर हम इसे एक बर्तन में डाल लेंगे और हम थोड़ा-थोड़ा करके पापड़ी को पीसेंगे, एक साथ नहीं पीस रहे हैं। और हम आप चाहे तो एक साथ पीस सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा-थोड़ा करके पीस रही हूँ ताकि हमारा जो मिक्सी का ब्लेड है वो टूटे नहीं, इसलिए मैं एक साथ नहीं पीसती हूँ। इस तरह से हम टुकड़ों में करके मिक्सी जार में डाल के और थोड़ा-थोड़ा करके इसे पीस लेंगे। और पीस कर हमारा ये दरदरा सा तैयार हो गया है, एकदम पाउडर बन गया है। देखिए कितना सुंदर सा। तो सारा पापड़ी को मैं पीस कर तैयार कर ली हूँ। अब फटाफट से हम इसे बना लेंगे इस मिठाई को। तो हम कढ़ाई रख दिए है गर्म होने के लिए। तो कढ़ाई में हम तीन से चार चम्मच घी डालेंगे ताकि हमारा गजक जो है एकदम सॉफ्ट बने। तो इस तरह से हम घी डाल लेंगे और इसे पिघलने देने देंगे। हल्का गर्म हो जाए और पिघल जाए तो फिर हम इसमें डालेंगे अपना तिल और गुड़ का पाउडर। तो इस तरह से हम डाल के थोड़ा सा हिला ले रही हूँ ताकि हमारा घी जो है एकदम अच्छे से पिघल जाए। और आँच का फ्लेम एकदम हम स्लो रखेंगे, हाई फ्लेम पे इसे नहीं करना है, एकदम स्लो फ्लेम पे करना है। तो हम फिर इसमें पाउडर को डाल लिए हैं और अच्छे से हम इसे घी के साथ जो है मिक्स कर लेंगे। हम इसलिए गर्म कर लेते हैं फिर से ताकि ये जो गुड़ है हल्का सा गर्म होने के बाद एकदम अच्छे तरह से सेट हो जाएगा जब हम गजक बनाएँगे तो। तो इस तरह से हम हल्का सा गर्म कर लेंगे चलाते हुए घी के साथ में। और घी आप चार से पाँच चम्मच डाल सकते हैं ताकि ये एकदम से हमारा जो गजक है वो सॉफ्ट बने। तो इस तरह से हम घी चार चम्मच बड़े चम्मच से डाल लिए थे और इसे हम अच्छे तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। और ज़्यादा इसे नहीं करना है, बस एक मिनट तक ही गर्म करना है स्लो फ्लेम पे, ताकि गुड़ जो है हमारा अच्छे से थोड़ा सा वो पिघलने टाइप में हो जाए और अच्छे से सेट हो जाए जब हम गजक बनाए तो। तो इस तरह से हम इसे चला ले रहे हैं अच्छे तरह से एक मिनट के लिए और हमारा एकदम अच्छे तरह से ये पाउडर भून कर तैयार हो गया है, एकदम एक साथ मिक्स हो गया है और ये बंधने टाइप में हो गया है। तो हम गैस को ऑफ़ करके और इसे कढ़ाई को नीचे उतार लिए हैं और फटाफट से हम इसे एक थाली में घी लगा लेंगे ताकि हमारा गुड़ है और तिल जो इसमें थाली में चिपके नहीं। आप चाहे तो बटर पेपर पर भी इसे सेट कर सकते हैं। हम इसे थाली पे डालकर ही सेट कर लेंगे और हम गजक इसी तरह से तैयार करेंगे। तो हम एकदम से फटाफट से इसे डालेंगे और गुड़ और तिल को ताकि ये ठंडा ना हो गरम गरम रहे तभी ये जाके सेट होगा, नहीं तो ये खुलने लगेगा, बंधेगा नहीं। इस तरह से हम फटाफट से कढ़ाई में डालेंगे और इसे हाथ से मैं थोड़ा सा मिक्स कर ले रही हूँ ताकि घी जो है एकदम से पाउडर के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। गरम है लेकिन थोड़ा बर्दाश्त तो करना ही पड़ेगा, इसे गरम में फटाफट से हम इसे हाथ से मिक्स कर दे रहे हैं। आप चाहे तो बटर पेपर पर डालकर इसे अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम अच्छे तरह से सेट कर लेंगे थाली पे। ये हमारा पूरे थाली में नहीं आ रहा है, आधा ही थाली पे सेट हुआ है क्योंकि इसे पतला करूँगी तो एकदम पापड़ी की तरह हो जाएगा और हम इसे गजक मिठाई बना रहे हैं तो थोड़ा मोटा रहे परत तो अच्छा लगेगा। तो इस तरह से हम आधा ही थाली में किए हैं और इसे अच्छे तरह से दबा दबा कर एकदम हाथ से प्रेशर डालकर सेट कर लिए हैं और हम इस पे डाले हैं थोड़ा सा कटा हुआ बादाम और काजू और दो घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ दी थी और दो घंटे के बाद जब ये सेट अच्छे तरह से हो गया है तो हम इसे कट कर ले रहे हैं। आप इसे मनपसंद पीस, इसका पीसेस कट कर सकते हैं। हम इसे इस तरह से लंबे लंबे साइज़ में कट कर लेंगे और हम इसका ज़्यादा छोटा पीस नहीं रखेंगे क्योंकि ये इतना सॉफ्ट रहता है कि टूटने का भी डर रहता है। तो इसे थोड़ा बड़ा बड़ा पीसेस रखेंगे। तो ज़्यादा दिन रखने तो थोड़ा बड़ा बड़ा पीसेस रखिए ताकि ये एकदम टूटे नहीं और आसानी से ज़्यादा दिन तक चले। एकदम फटाफट से बनकर तैयार होता है। हम क्या किया, पहले इसका चिक्की बनाए, फिर इसे मिक्सी जार में डालकर पीसे और पीस कर फिर इसका अच्छा सा एक मिठाई तैयार किए हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी खाने में लगता है, एकदम मुँह में घुल जाने वाला मिठाई तैयार हुआ है। तो इस तरह से अपने घर पे ट्राई कीजिए और बच्चों बड़ों को सबको खिलाइए। बहुत ही फ़ायदेमंद है ये तिल और गुड़।
तो सर्दियों में इसे अक्सर हम लोग बनाते हैं और खिलाते हैं, लेकिन थोड़ा अलग करते हैं। तो इस तरह से अपने घर में ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपका तिल गजक कैसा बना। और मैं मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।